Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे फ्रेंड। तो जी आज का दिन जो है वो सोमवार का है और सुबह से ब्लॉग जो है वो मैं स्टार्ट की हूँ। आज स्कूल है रिशांक का। होली के बाद तो जैसे सैटरडे को स्कूल खुला हुआ था आ, लेकिन इस रिशांक जो है वो स्कूल नहीं गया था, लेकिन आज मंडे से अब वो कंटिन्यू स्कूल जाएगा। स्कूल जाता है ना तो कम से कम ये रहता है ना कि वो मुझे थोड़ा चैन रहता है कि मैं अपना काम कर पाती हूँ। और सेकंड चीज़ कि बच्चे आपके बिज़ी रहते हैं तो सही रहता है, क्योंकि आज के बच्चे जो होते हैं ना वो बस दिन भर उनको फ़ोन चाहिए, फ़ोन फ़ोन करते रहते हैं। तो यहाँ पे झटपट वाला नाश्ता रिशांक के लिए बना रही थी, बेसन की चीला। बेसन की चीला ना मुझे लगता है कि बहुत जल्दी बन जाता है बच्चों की, और रिशांक को बहुत ज़्यादा पसंद है इसको, टोमेटो सॉस के साथ ना उसको बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। अच्छा, आज रिशांक की बातें करते करते थोड़ी बहुत आप लोग के भी कमेंट और लोगों की सोच के बारे में मैं कुछ कहना चाहूँगी। कैसे बोलूँ क्या बोलूँ समझ में नहीं आ रहा है। हाँ, बट हाँ, यहाँ पे मैं घी का यूज़ कर रही हूँ रिशांक के चीला बनाने के लिए। तो चलिए <coughs> आप लोग से बात करती हूँ। सो फ्रेंड, बहुत लोग, आप लोग का भी ये क्वेश्चन है कि आप सेकंड बेबी कब कर रहे हो, दूसरा बच्चा आपका कब होगा। तो मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि ये सवाल सिर्फ आपका नहीं है, ये सवाल हमारे अपनों का भी है। लेकिन मैं आपसे सिर्फ ये चीज़ कहना चाहती हूँ कि आपने तो सिर्फ एक छोटा कमेंट किया, लेकिन इस बारे में मेरे अपनों ने, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगी, नहीं तो फिर आप लोग के नज़र में वो इंसान <laughs> ख़राब बन जाता है, तो नाम नहीं लेना चाहूँगी, लेकिन मेरे अपनों ने ही मुझे बहुत ज़्यादा, मतलब मेरे हस्बैंड के बारे में नहीं समझिएगा, मेरे हस्बैंड बहुत ज़्यादा सपोर्टिव है, उनको पता है कि हाँ हम भी सेकंड बेबी के लिए ट्राई कर रहे हैं। अब देखिए, बच्चा होना अपने हाथ में नहीं है, है ना, लेकिन ऐसा नहीं कि हम ट्राई नहीं कर रहे हैं, हम भी ट्राई कर रहे हैं कि हमारा सेकंड बेबी हो, हम भी चाहते हैं अब, लेकिन ये सब चीज़ हमारे हाथों में नहीं होता है, है कि नहीं? आप लोग बताइएगा मुझे, क्या मैं सही बोल रही हूँ कि नहीं। तो आ, कुछ लोगों ने, आप लोग ने तो छोटा सा कमेंट करते हो, लेकिन आ, कुछ मेरे जो अपने हैं उन्होंने मुझे बहुत आ, गंदे तरीके से कह सकते हैं कि उन्होंने मुझे बहुत चीप तरीके से मुझे आ, कहा इस बारे में, सेकंड बेबी के बारे में, और कहा कि तुम दवाई खाती हो, ये खाती हो, वो खाती हो, इस वजह से तुम्हें बेबी नहीं हो रहा है। तो ये चीज़ मुझे सुन के बहुत ज़्यादा शौक लगा कि अगर आप कुछ करो और फिर आपको सुनने में आए तो अच्छा लगता है, लेकिन मैं आज तक कभी मेडिसिन यूज़ की ही नहीं हूँ। ये चीज़ मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ फ्रेंड, और मैं आप लोग को भी यही सजेस्ट करूँगी कि आप लोग कभी मेडिसिन यूज़ नहीं कीजिएगा, क्योंकि आपके बॉडी पे काफ़ी अफेक्ट आता है। बहुत लोग होते हैं बच्चे ना होने की वजह से काफ़ी सारे मेडिसिन लेते हैं, लेकिन मैं आपको कभी सजेस्ट नहीं करूँगी कोई मेडिसिन लेने के लिए। तो जब मैं किसी को सजेस्ट नहीं कर सकती तो मैं खुद कैसे वो काम कर सकती हूँ कि मैं अपनी बॉडी को हार्म पहुँचा के और फिर मैं ये सब काम करूँ, है ना। ऐसा नहीं है कि मुझे सेकंड बेबी नहीं चाहिए। फ़र्स्ट बेबी में मैं मैं बहुत ज़्यादा परेशान हुई थी, क्योंकि मेरे पास कोई करने वाला नहीं था। जो लोग थे भी वो लोग ऐसे करते थे जैसे लगता था कि एहसान <laughs> कर रहे हैं मुझ पे। एक एक ग्लास एक ग्लास पानी के लिए भी मुझे सोचना पड़ता था। आ, लेकिन जब मैं अररिया आ गई तब मुझे बहुत ज़्यादा रिलीफ हुआ। और कुछ दिन पहले की बात है, मेरे पास कुछ ऑडियो रिकॉर्डिंग भी है जो मैं आप लोग के साथ कभी फ्यूचर में सही समय आने पे शेयर करूँगी कि कुछ लोगों ने मुझसे फ़ोन पे किस तरीके से मुझसे बात किया था और किस तरीके से उन्होंने वो मुझे बोली थी कि तुम्हें दूसरा बच्चा नहीं हो रहा है, तुम दवाई खा रही हो, ये वो, मतलब बहुत तरीके के बात। लेकिन बी ऑनेस्ट, आप मेरी यूट्यूब फैमिली है, मैं सच बता रही हूँ, मैंने कभी कोई मेडिसिन नहीं खाया है और ये सब हमारे हाथ में नहीं होता है कि मैं चाहूँ कि अभी मुझे बच्चा हो जाए तो अभी ही हो जाएगा। सही बात है कि नहीं बताइएगा। मेरे पास तो कम से कम है कि एक बच्चा है, बहुत लोग को तो सालों साल लग जाते हैं, बच्चे नहीं होता है, है कि नहीं। तो मेरा भी जब रिशांक हुआ था, फर्स्ट बच्चा रिशांक है मेरा, तो जब ये हुआ था तो उस टाइम पे मैं बहुत सारा प्रॉब्लम फेस की थी दोस्तों, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस की थी। उस टाइम पे मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मेरा सेकंड बच्चा हो, लेकिन जैसे जैसे टाइम चेंज हुआ तो मुझे भी लगा कि नहीं, एक सेकंड बेबी होना चाहिए। सभी लोग मेरे घर में भी बोलते थे सेकंड बच्चा होना चाहिए, बाहर भी लोग बोलते थे कि दो बच्चा तो होना ही चाहिए। मेरे भी मन में है कि एक लड़का है तो एक लड़की होना चाहिए कि फैमिली कंप्लीट हो जाए, तो मुझे भी बहुत ज़्यादा शौक़ है। लेकिन फिर भी जिस दिन मुझे कुछ लोगों ने इस बातों पे सुनाया था ना, इतना गंदे तरीके से सुनाया था ना, मैं रो बैठी थी। उसका भी ऑडियो मैं आप लोग के साथ कभी शेयर करूँगी, मेरे पास हर एक चीज़ का रिकॉर्डिंग है। मैं इतना रोई थी, इतना रोई थी उस बात पर ना, आपको मैं बता नहीं सकती फ्रेंड। पर पता है ये सब मैं किसी के साथ शेयर नहीं करती हूँ, क्योंकि मेरी एक दो फ्रेंड है, बस उन लोगों के साथ शेयर करती हूँ, रिलेटिव्स के साथ मैं ये सब बातें शेयर नहीं करती। बट थैंक गॉड मेरे हस्बैंड बहुत सपोर्टिव है, उनको पता है कि मैं क्या हूँ और नहीं हूँ, सबसे अच्छी ये बात है।
मेरे लाइफ में सबसे ज़्यादा प्लस पॉइंट ये है कि मेरे हस्बैंड बहुत सपोर्टिव है। उनको पता है कि उनकी वाइफ कभी गलत कदम नहीं उठाएगी और उनको भी पता है कि हाँ इसको भी सेकंड बेबी चाहिए, बिल्कुल ये भी पूरे शौक़ से कहती है कि मुझे चाहिए। पर ये सब चीज़ हमारे हाथों में नहीं होता है और जिनके खुद इतने सारे बच्चे हो और जिनको खुद बच्चा इतने सालों बाद हुआ हो तो वो लोग जब ये बातें बोलते हैं ना तो सच बताऊँ बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होता है। उस दिन मैं इतना हर्ट हुई थी ना फ्रेंड्स, मैं कभी नहीं रोती हूँ, मैं दो दिन कंटिन्यू इतना रोई थी ना। मैं आपको होली से पहले की बातें बता रही हूँ ये सब ये सब होली के पहले मेरे साथ हुआ था। मैं इतना रोई थी ना, मेरे आँख जो है ना फ्रेंड पूरा फूल गया था, आँख पूरा लग रहा था स्वेलिंग हो गया है, ऐसा सिचुएशन हो गया था। तो इसीलिए मैं कहूँगी कि जिनकी खुद की बेटियाँ है वो दूसरों की बेटी को क्यों नहीं खुश रहने देते यार अपनी लाइफ में। पता नहीं क्यों मेरी लाइफ से लोगों को बहुत जलन है, सबको लगता है मेरी लाइफ बहुत अच्छी है यार, ये सोशल मीडिया पे आप देखते हो अच्छी है, एक बार मेरी ज़िंदगी जी के तो देखो, फिर समझ में आएगा कितना टेंशन है। मैं ही हूँ कि झेल रही हूँ हंसते हंसते, वो भी रो तो तब देती हूँ जब बहुत ज़्यादा लोग मुझे डिमोटिवेट करते हैं और मुझे बहुत ज़्यादा हर्ट होता है ना, तब मैं बहुत रोती हूँ। <laughs> मतलब सही बता रही हूँ दोस्तों, इतना रोती हूँ ना मैं कि मैं किसी को नहीं बोलती हूँ, बस घर में बैठ के एकदम फूट फूट के रोती हूँ और सोचती हूँ कि मैं ये बात किसके साथ शेयर करूँ। मैं किसी के साथ कोई बात शेयर नहीं करती, सिर्फ अपने हस्बैंड के साथ और मेरी एक दो बहुत अच्छी फ्रेंड है उनके साथ मैं ये सब बातें शेयर करती हूँ, अदरवाइज़ किसी के साथ मैं सारी बातें जो है वो शेयर नहीं करती हूँ। मुझे ऐसा फील करवाया गया कि मेरे मतलब मुझे बच्चा नहीं हो रहा है, मतलब बहुत गंदे तरीके से हद पार कर दिया गया कुछ लोगों ने। लेकिन फिर भी मेरे ही जैसे इंसान है कि उन लोगों से अच्छे से बात करती हूँ, हंसती हूँ, उन लोगों के साथ रहती हूँ, फिर भी छोड़िए ये सब तो दुनियादारी बात है। सो फ्रेंड आप लोग बताइएगा और प्लीज़ मेरे लिए प्रे ज़रूर कीजिएगा। और क्या बोलूँ मैं, बड़ी तकलीफ़ में हूँ, बस चेहरे की <laughs> बस टेंशन ज़्यादा नहीं लेना चाहती क्योंकि यार बच्चा है, हस्बैंड है, हस्बैंड की भी थोड़ी सी तबीयत जो है वो ठीक नहीं रहती है, तो मैं उनको भी ज़्यादा टेंशन नहीं देना चाहती हूँ क्योंकि जब मैं टेंशन में होती हूँ ना तो मेरे हस्बैंड भी टेंशन में होते हैं, फिर ईशान के ऊपर भी ध्यान नहीं दे पाती हूँ, तो इस वजह से। सो चलिए कोई बात नहीं है, लाइफ का पार्ट है ये। और प्लीज़ मुझे ये कमेंट नहीं कीजिएगा कि आपको ये बात कौन बोला, किसने आपको इतना सुनाया, क्योंकि शायद मैं अभी सही वक्त नहीं है कि मैं उनका नाम लूँ, क्योंकि आप लोग को जैसे मैं बताती हूँ ना ये इंसान ने मुझे ये बात कहा, तो आप लोग सीधे उनके बारे में बहुत गंदा गंदा <laughs> नेगेटिविटी <coughs> बोलने लगते हो।
मैं बहुत बार बहुत कुछ आप लोग को बताई तो आप लोग बहुत सुनाते हो, तो इसीलिए अभी सही वक्त नहीं है कि मैं उनका नाम बताऊँ। सही वक्त जब आएगा तो मैं उनके बारे में ज़रूर बताऊँगी कि किसने मुझे इतना रुलाया और सिर्फ एक बच्चे के लिए इतना सुनाया गया मुझे, इतना सुनाया गया। होली से पहले की बात है, होली में घर जाने मतलब ससुराल जा रही थी ना, उसे चार पाँच दिन पहले की बात है। बहुत यार लोग कैसे कैसे लोग होते हैं जिनके खुद बारह बारह साल पे बच्चे हुए हैं, वो लोग मुझे इतना सुना के चले गए और मैं इतना रोई। मैं पता है सबसे पहली बात है कि मैं अपने हस्बैंड के सामने जल्दी नहीं रोती हूँ, और रोती हूँ तो फिर इतना रोती हूँ, इतना रोती हूँ, क्योंकि सबके सामने मैं ये शो करती हूँ कि मैं बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हूँ, बहुत ज़्यादा। लेकिन कभी कभी यार हम भी इंसान हैं, कभी कभी हमारा भी मन जो है ना पिघल जाता है। तो मेरे हाथ में नहीं है कि मेरा सेकंड बेबी हो। हाँ मैं चाहती हूँ हो, लेकिन अब भगवान जी माता रानी जब भी दे दे, मैं किसी का बुरा नहीं की हूँ आज तक, अपने से किसी के बारे में अच्छा सोची हूँ, अच्छा की हूँ, तो मुझे अपनी माता रानी से पूरा उम्मीद है कि वो भी मेरे साथ अच्छा ही करेंगी। जो मेरे लिए अच्छा होगा, अगर सेकंड बेबी मेरे लिए लाइफ में अच्छा होगा तो होगा, नहीं होगा तो नहीं होगा। लेकिन जब लोग ऐसे कर कहते हैं ना तुम्हें नहीं होगा, ये प्रॉब्लम वो प्रॉब्लम, तो मन में ना मैं क्या बताऊँ, अच्छा है कि मैं वॉइस ओवर करके आपके कमेंट्स का रिप्लाई दे रही हूँ, वरना मैं मतलब बहुत टूट जाती हूँ। और ख़ास करके जब आप अपने फैमिली से ऐसी बातें सुनते हो, अपने अपने लोगों से ऐसी बातें सुनते हो ना, तो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होता है। आप लोग से बातें करते करते घर का सारा काम कर ली, देख सकते हैं। अच्छा इसके बाद मुझे जिम जाना है, तो अगर घर पूरा सेट करके जाती हूँ ना तो आने के बाद बहुत अच्छा लगता है कि चलो ठीक है। चेयर के ऊपर कुछ कपड़े पड़े हुए, लेकिन अभी टाइम नहीं है कि मैं उनको फोल्ड कर पाऊँगी। फ़िलहाल मैंने अपने पूरा घर जो है ना वो सेट कर चुकी हूँ। तो यहाँ पे चेयर वेयर भी ठीक कर ली, सोफ़ा भी ठीक कर ली, छोटा वाला बेड ठीक कर ली, बड़ा वाला बेड ठीक कर ली। तो आज का ब्लॉग फ्रेंड यहीं पे एंड करेंगे और आप लोग कैसे कमेंट करना। और अब यहाँ पे थोड़ा देर दस पंद्रह मिनट में अकेले में थोड़ा सा सोचूंगी <laughs> वही सब जो लोग मुझे कुछ भी बोलते हैं। तो bye bye guys, love you, take care, till then comment, subscribe to my channel youtuber Antra.